हाई फ्रेंड इस विकास सुमान और आज मैं आप लोग के लिए नया वीडियो लेकर रहा हूँ जिसमें मैं आंबोक्स करने जा रहा हूँ और आप लोग के लिए विडियो को जो की एक स्टूडियो हेड़पोन है जिसके तुरू हम लोग मिक्सिंग और मॉनिटरिंग करते हैं तो इस वुडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोग से क्रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आप लोग से बेस्ट लगाता इसलिए मैंने इसे पर्चेज किया और अपने mixing और mixing mastering and monitoring के लिए मैं इसे यूज करूंगा तो आज मैं इसका unboxing करूंगा after 20 to 25 days मैं आप लोगों को इसका full review दूँगा तो इसके full review के लिए आप ready रहे आज unboxing करके मैं बताऊंगा कि Amazon के तुरू जब मैंने इसे purchase किया तो इसमें मुझे क्या-क्या मिला और क्या-क्या price मुझे इसके लिए चुकाना पड़ा तो अब हम लोग बात करेंगे सबसे पहले कि इसमें हमें क्या-क्या मिलता है और हमें box कैसा मिला है तो सबसे पहले मैं आप लोग को box दिखाना चाहूंगा तो ये है हमारा audio technica का ATH-M50X headphone का box और आज ही ये मुझे मिला है अब हम लोग इसे खोल कर जानेंगे कि इसमें हमें क्या-क्या मिला है तो चलिए अब हम लोग सबसे पहले इसे open करेंगे और देखेंगे कि किस तरह का इसमें हमें headphone है और क्या-क्या accessories है तो चलिए अब हम लोग देखते है तो ये हमारा है audio technica ATH-M50X का box काफी attractive box है और काफी अच्छा packaging है अब हम लोग इसे open करेंगे और देखेंगे कि हमें इसमें क्या-क्या मिलता है और क्या-क्या accessories है हमारे पास तो सबसे पहले हमें इस तरह का कुछ मिला है इसमें क्या है कुछ है अंदर तो इसमें हमें user's manual मिलता है और एक pouch मिलता है इसमें आप headphone को carry कर सकते हैं तो ये हो गया हमारा first accessory अब हम लोग देखेंगे headphone को तो headphone भी काफी अच्छे packaging के साथ है प्लास्टिक covered है तो अब हम लोग इसे निकालेंगे और देखेंगे काफी heavy है ये headphone तो ये है हमारा audio technica का ATH-M50X और काफी attractive है और इसमें सबसे अच्छी बात जो मुझे देखने को मिली वायर वायर आपका इसमें आप extended वायर यूज़ कर सकते हैं अगर आपके वायर से किसी भी तरह का problem हो तो आप individual wire को change कर सकते हैं ऐसा नहीं होगा कि आपके wire खराब होने के कारण headphone पूरा का पूरा बेकार हो जाएगा तो इसमें ये मुझे सबसे अच्छा लगता है क्योंकि अगर आप 10,000 में कोई headphone ले रहे हैं और उसमें आपको इस तरह की problem हो कि like wire खराब तो इस तरह का problem हो जैसे कि इसमें आपको एसा problem देखने को नहीं मिलेगा और बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है अपका तो यह हमारा हो गया अब हम लोग देखने कि अंदर हमें क्या क्या एक्सेसरी मिलता है अंदर एक्सेसरी में हमारे पार बहुत कुछ है केबल का को मिल जाता है इसमें तो एक केबल हमारा है हेड़फोन केबल है यह नॉर्मल दूसरा केबल भी हमारा हेड़फोन केबल है बहुत ही बहुत ही अट्रेक्टिव है गोल्ड प्लैटेड है सारा आपका और एक हमें मिलता है इस तरह के वायर में जो की जैक्सन वायर हम लोग जिसे कहते हैं काफी यह यूस्फुल है हेड़फोन बर्क के लिए लेख सकते हैं आप लोग काफी यूस्फुल है गोल्ड प्लैटेड सारा है सारा का सारा आपको वायर का जो केबल से और जो सारा जैक है उस सारा गोल्ड प्लैटेड है और इससे आपको नौइज रिडिक्शन में काफी हेल्फ मिलता है तो इतना आप लोगो को बताना चाहूंगा कि यह था हमारा ओडियो टेकनिका का एटीएच एटपोन है अगर आप लोग पर्चेस करना चाहते हैं तो आप लोग इसे पर्चेस भी कर सकते हैं और डिटेल्स रेवियू मैं 20-25 देज के बाद दूगा अगर आप डिटेल्स रेवियू देखने के बाद इसे पर्चेस करना चाहते हैं तो नो प्रॉब्लम आप उसके बाद भी पर्चेस कर सकते हैं बट अभी मैं बता सकता हूं यह एटपोन काफी अच्छा है तो अब इस वीडियो में मैं आप लोगों से ही आगे लेंज चाहू ले हैं